जब कई स्टुडेंट 10B या 12B की परिक्षा पास कर लेते हैं और आगे की पढ़ाई आटिया फीड में करना चाहते हैं, आटिया करना चाहते हैं, तो इसे में कई भी 10B या 12B पास के स्टुडेंट रासानी से किसी भी प्राइबेट आटिया संगस्तान पर आटिया की किसी भ पड़ा करना चाहते हैं पर आपको नहीं पता आखिर सरकारी आटीए कॉलेजर के एडमिसन परसिस क्या है एडमिसन केसे मिलते हैं इसके लिए क्या करना होता है अगर आपको सरकारी आटीए कॉलेजर के एडमिसन परसिस से जुड़े कुछ भी जनकरी नहीं है तो कई बात न पढ़ाई करने से पहले आपको उस्ट्योडी थोड़ा कुछ जोवर पता होना काहिए इसलिए हम चाहिए आप सरकारी 1कर्स से पूरी जनकरी लेने से पहले आप ही जानगे कि आखेर यह आटी कोर्स क्या है इस कोस्स में स्टुडेंट को क्या पढ़ाई यह उसी क्या हziękuję जाते हैं आटीए क्या कोर्स से टेड को सक्ड़ाई कर सकते हैं सक्चेकनर की जग्या तक क्या है आटीए कोर्स कहाँ पर कर सकते हैं, कम से कम इस कोर्से जुड़े ये बेसिक जनकरी आपको जोरुप पता होना चाहिए फ्रेंट्स आटीए बारत सरकार के स्वाम एवंग रोजगार मंतरा ले दोरे चलाई जाने वाली एक और दोगीक परिसिक चेंट संगस्तान है आटीए क्या पूरा नाम इंडिस्ट्री ए टेर्निंग इनिस्ट्योट है, आटीए कोर्स में 6 महने से 2 साल तक की पड़ाई होती है आटीए कोर्स की परसिक्चन लेने के लिए नोना तम सक्चेकने की जगेता कम से कम 8B, 10B या 12B पास होना ज़रूरी है 8B पास बालों के लिए ITA के नोन इंजिनिरिंग टेर्ट को सेवे लेवल है, तो उहीं 10B और 12B पास बाले इस्ट्योट के लिए एस्पेसाल इंजिनियरिंग टेर्ट को सेवे लेवल है RTA course में student को बहुत सारे engineering और non-engineering trade को उसकी training दी जाती है कुछ लगफिरियों engineering trade जैसे tool and die maker engineering, guitar engineering, electric science engineering कुछ लगफिरियों non-engineering trade जैसे copy computer operator and programming assistant, dtb or desktop publishing operator इस तरह बहुत सारे engineering और non-engineering trade course है जिसकी परसिक्चन आप किसे भी RTA संगस्तन पर ले सकते हैं RTA के अंदर पसिक्चन दिये जाने वाले सभी trade course की course direction एक जैसे नहीं होते हैं जैसे vital engineering trade के लिए 2 साल, electric science engineering trade के लिए 2 साल, copper trade के लिए 1 साल, इस तरह 6 महिने से 2 साल तक की पड़ाई होती है अगर आप RTA के सभी engineering और non-engineering trade को उसकी जनकरी पाना चाहते हैं required qualification के सथ पूरे list देखना चाहते हैं तो आप video description में दिये गए link पर क्लिक करके पूरी जनकरी पास सकते हैं तो RTA कोर्स के admission process क्या है चलिए जानते हैं फ्रेंट्स प्राइबेट और गम्मेट RTA संगस्तानों के admission process सालाग अलाग होता है प्राइबेट कलेज़ों में RTA कोर्स की पड़ाई करने के लिए आसानी से direct admission तो मिल जाते हैं फोई सरकारी RTA कलेज़ों में सिधे बरती नहीं होते हैं तो गम्मेट RTA कोलेज़ों के admission process क्या है admission कैसे मिलते हैं चलिए जानते हैं नमबार वन सरकारी RTA कलेज़ों में admission लेने के लिए student को अनलाइन apply करना होता है अनलाइन apply करने के लिए आपको RTA के उसी official website पर जाना है जिस state से आप हो नमबार टू new candidate register पर किलिक करना है और पूरे firm बर का registration करना है नमबा 3 इसके बाद username और password डाल कर लंगिन करना है और step by step पूरे firm बरना है जैसे name, address, other number, qualification, details, date of birth, email address, mobile number इस तरह जो कुछ भी मागे जाएंगे आपको सही सही बरना है profile photo document जो भी मागे जाएंगे आपको upload करना है और complete apply करना है ठीक है? अगर आप apply करना नहीं जानते हैं तो आप हमें comment box में बता सकते हैं अगर ज्यादा लोगों के comment होंगे तो iti की apply process से जुड़े भी एक अलग से tutorial वीडियो upload कर दी जाएंगी next complete apply करने के बाद print out भी निकलना है ये print out आगे आपके काम में आएंगे इसलिए इसे ठीक से रखना है number 4 firm apply करने के बाद merit list पर नजर रखना है इसके लिए आपको website पर समय समय पर notification चेक करते रहना है number 5 merit list आजाने के बाद आपको merit के आदार पर सिरेट के गए गफ्ट ITE college पर जाना है और document verification हो जाने के बाद admission लेना है ज्यान देने बेली बात यह है कि सरकारे ITE college में admission लेने के लिए align firm apply date पर business द्यान रखना होता है फर्म जादातर जुलाई आगस्त मैने में ही निकलते हैं इसलिए दोनों मैने पर business नजर रखना है और समय समय पर ITE के official website पर notification चेक करते रहना है तो आज आपको इस वीडियो में ITE को और से जुड़े basic जनकरी के साथ सरकारी ITE कोलेजर के admission process से जुड़े भी compete जनकरी मिल गए होंगी फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए अच्छे लगे तो वीडियो का लाइक जोड कीजिए मन में कई साबाले तो कमेट बक्स में अपनी बातियों में जोड़ सेर कीजिए और अगर आप हमारे YouTube चैनल के साथ जोड़ना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने में बिल्कुल ना भूले सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जोड़ पेस कीजिए धिन्यवाद